अलो फ्रेंट्स या देख रहे आरो वाट्र सपोर्ट चैनल और हाज मैं आपको बहुत ही इंपोर्टेंट फर्मुला बताने वाला हूं और यह फर्मुला international level करता है इंडिया के लिए कुछ अलग ही फर्मूला है तो चलिए international level पर जो फर्मूला है उसको हम देखते हैं तो पहले हम जानेंगे कि आपका जो RO-membrane है उसका GPD क्या है यहनि GPD of RO-membrane उसको आपको multiply करना है फोर से और फिर उसको total को divide करना 0.38 से और यह निकल करके आता है floor restrictor का size एफर्टी floor restrictor tube का size पता चलता है तो मान लिया जा है कि आपका RO-membrane है कितना GPD का 75 GPD का तो 75 को multiply करना होगा 4 से और divide करना होगा total को 0.38 से तो यह करके कितना आ जाएगा चलिए करके देखते हैं फाइफ फोर्जा 20 का 0 और 7 फोर्जा 28 और 2 30 और नीचे आएगा कितना 0.38 तो यहाँ पर पॉइंट के बदले में पॉइंट को अटाएगे खाने का मतलब यह कि यह आ जाएगा यहाँ पर पॉइंट के बदले में वन और दो दिजिट है तो यहाँ तो जी और यहाँ अगा 38 और अब इसको आप calculate करेंगे तो कितना आएगा तो यह आएगा 789 नाइन पॉइंट सम्थिंग एक आवरेज इसको आप मानिए 800 मिली लीटर पर मिनट इसको हम लोग CC में भी चानते हैं यानि 800 मिली लीटर पर मिनट के रफ्तार से reject water देने वाला आपको ख्लोरेस्टिक्टर का यूज करना है 75 GPD मेंब्रेन के साथ में तो मेंब्रेन के GPD के हिसाब से इंटर्निशनली फ्लोरेस्टिक्टर को select किया जाए